हे गाइस, ये एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आप सभी के लिए। मैं आपको बताना चाहूँगा कि वीआईपी ग्रुप में फिफ्टी डॉलर से फाइव हंड्रेड डॉलर्स की सीरीज़ स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपने अभी भी ज्वाइन नहीं किया है VIP group, then you are missing fifty dollars to five hundred dollars series, जिसमें कि आप लोग अर्न कर सकते हैं फिफ्टी डॉलर्स का डिपॉजिट करके with our proper money management. हम वहाँ पे सिग्नल्स प्रोवाइड करते हैं। वीआईपी सेशन में दो टाइमिंग है, six thirty P M and nine thirty P M according to Indian time, और वहाँ पे आपको मिलेंगे शॉर्ट शॉर्ट सिग्नल जिससे कि आप लोग बना सकते हैं प्रॉफिट। तो मेक श्योर कि अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है वीआईपी ग्रुप तो जल्दी से मैसेज करो मुझे टेलीग्राम में, जिससे कि मैं आपको ऐड कर सकूं हमारे वीआईपी चैनल में। ये आप देख सकते हैं यहाँ बाजू में हमारे वीआईपी ग्रुप को। We are making consistent profit over here. यहाँ पे हम लगातार प्रॉफिट बना रहे हैं। आप भी हमारे साथ जुड़ के यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हो गाइज, और आपको इसके लिए कुछ भी पे नहीं करना है। तो जल्दी से मैसेज करो मुझे on the Telegram to join the VIP group. Till then take care guys and good bye. Hey guys, previously जो मैंने आपके साथ स्ट्रेटजी शेयर की थी E M A plus William percentile plus MACD की, उसी स्ट्रेटजी के बेसिस पे आज मैं कुछ ट्रेड्स लेने वाला हूं और देखते हैं कि क्या ये ट्रेड्स सक्सेसफुल होते हैं या नहीं। तो यहाँ पे आपके सामने गाइस ये स्ट्रेटजी सेट है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके इससे पुराना वाला वीडियो आप चेकआउट कर सकते हो। और उसमें सारी चीज़ें मैंने बहुत ही डिटेल के साथ बताई थी कि किस तरीके से आप लोग इस स्ट्रेटजी का यूज़ कर सकते हो, किस तरीके से आप hundred percent sure sure trade की तरफ जा सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कुछ चीज़ें। देखिए गाइस, यहाँ मार्केट जो है एक डाउनवर्ड डायरेक्शन के ट्रेंड में चल रहा है। अब यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें सिखाने वाला हूँ, जो चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा कि आप यहाँ पे प्राइस एक्शन का यूज़ करते हुए किस तरीके से मल्टीपल ट्रेड ले सकते हो। तो देखिए गाइस, यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, सिर्फ वन परसेंट इन्वेस्टमेंट को लेके चलने वाला हूँ। तो तीन सौ पचास डॉलर, थ्री फिफ्टी डॉलर्स का मैं यहाँ ट्रेड प्लेस करूँगा, जो कि प्लेस होगा वन मिनट की तरफ। तो यहाँ मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन का एक ट्रेड लिया है। नेक्स्ट ट्रेड मैं कब लूँगा वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हम करेंगे लैडर ट्रेडिंग का यूज़। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा नेक्स्ट ट्रेड होगा वो होने वाला है गाइज। अगर मैं यहाँ पे एक लाइन खींचूँ, किस तरीके से खींचनी है वो लाइन मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए आप यहाँ पे जो प्रीवियस टाइम पे जो सपोर्ट्स थे गाइज, या जो मार्केट जहाँ पे थोड़ा भी स्टैग्नेट हुआ था वहाँ के अकॉर्डिंगली मैंने एक लाइन खींची है और उस लाइन के नीचे मैं ट्रेड करूँगा प्लेस। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी बार मार्केट ने सपोर्ट लिया, यहाँ भी काफ़ी बार बहुत सारी कैंडल्स ने सपोर्ट लिया और यहाँ पे भी वो सेम चीज़ हो रही है। यहाँ मैंने पहला ट्रेड प्लेस किया है थ्री फिफ्टी डॉलर्स का डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ। अब देखिए मार्केट उस लेवल से नीचे आ चुका है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सेम थ्री फिफ्टी डॉलर्स का डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक और ट्रेड प्लेस करूँगा। अब यहाँ पे देखिए गाइस, मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ प्रीवियस जो मूवमेंट था मार्केट का उसी तरीके से मार्केट मूव करेगा।
मतलब 20 मूविंग एवरेज को अगर वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में कट करता है तो उसके बाद वो वापस से नीचे आएगा। जिस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे MACD को आप देखिए, MACD आप देख सकते हैं यहाँ पे MACD, और यहाँ पे उसके नीचे है हमारे पास विलियम परसेंटाइल आर। तो यहाँ मैं मल्टीपल ट्रेड प्लेस करने वाला हूँ। यहाँ मैंने मल्टीपल ट्रेड प्लेस किए हैं क्योंकि यहाँ पे MACD भी ज़ीरो लेवल के नीचे बनने वाला है और यहाँ पे विलियम परसेंटाइल आर में भी आप देख सकते हैं कि डाउनवर्ड डायरेक्शन के जो बार्स थी वो बनना स्टार्ट हो गई थी, बट वहाँ से अभी हट गई है। लेट्स वेट. मैंने यहाँ पे थोड़ा सा एडवांस सिग्नल प्लेस किया है क्योंकि मैं ज़्यादा यहाँ पे कंफर्म हूँ, श्योर हूँ कि मार्केट उसी ट्रेंड को फॉलो करेगा। तो यहाँ पे पहला प्रॉफिट हमारे हाथ में आता हुआ देखिए आप, पहला प्रॉफिट हमें यहाँ मिलने वाला है बहुत ही जल्दी GBP USD पे। फर्स्ट प्रॉफिट हमारे पास आने वाला है। आप चार्ट पे देखते रहिए, पहला प्रॉफिट हमारे पास है। ये लैडर ट्रेडिंग है गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि MACD नीचे बन चुका है, यहाँ पे जीरो लेवल के नीचे आ गया है MACD, और विलियम परसेंटाइल आर भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में फॉर्म होना स्टार्ट हो चुका है। अब आप यहाँ पे देखिए William percentile R downward direction में फॉर्म हो रहा है एंड MACD जो है, MACD भी ज़ीरो लेवल के नीचे आ चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पे मार्केट में एक डाउनवर्ड डायरेक्शन का ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देखिए ये दूसरा प्रॉफिट, ये तीसरा प्रॉफिट हमें यहाँ पे हो चुका है। अब आप प्रॉफिट को काउंट करिए, अभी और भी ट्रेड प्लेस किए हुए हैं मैंने, ये सारे के सारे एक ही कंफर्मेशन पे चल रहे हैं, जो कि है कि 20 मूविंग एवरेज के नीचे है मार्केट और यहाँ पे MACD भी ज़ीरो लेवल के नीचे है और यहाँ विलियम परसेंटाइल आर की जो ग्राफ है माइनस फिफ्टी लेवल के नीचे जा चुके हैं। तो यहाँ बहुत ही वोलेटाइल मार्केट पे मैंने यहाँ पे ट्रेड प्लेस किए हैं विथ वन परसेंट इन्वेस्टमेंट ओनली। यहाँ मैं वन परसेंट इन्वेस्टमेंट का यूज़ कर रहा हूँ। अभी भी हमारे पास कुछ टाइम बचा हुआ है। Let's check out the result. यहाँ पे हम देखेंगे क्लोज्ड में देखेंगे हमारे जो रिजल्ट हैं, देख सकते हैं आप one two three three winning trades हो चुके हैं ऑलरेडी और यहाँ पे कुछ ही देर में हमारे पास और भी प्रॉफिट आने वाला है। हम वेट कर रहे हैं प्रॉफिट का, प्रॉफिट का वेट कर रहे हैं, बट यहाँ दोनों ही ट्रेड फेल हो गए हैं। चार ट्रेड हमारे लगातार फेल हो गए हैं, लास्ट मोमेंट पे ट्रेड फेल हुए हैं। हम क्या करेंगे गाइस, जो ट्रेड का अमाउंट था उसको जस्ट डबल कर देंगे। तो यहाँ हम मैं करूँगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर्स का ट्रेड, जो कि ऑलमोस्ट होगा <clears throat> फाइव टू एट परसेंट के अराउंड। तो यहाँ मैंने वन मिनट का डाउनवर्ड डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस किया है। मैं वेट करूँगा यहाँ पे, क्योंकि मार्केट लगातार ट्वेंटी मूविंग एवरेज के पास था, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि मार्केट वापस से नीचे जाएगा, बट यहाँ से मार्केट टर्न हो चुका है, तो कोई बात नहीं, इस सिचुएशन को हम हैंडल करेंगे। अब हम वेट करेंगे गाइस इस पोर्शन का। इस पोर्शन से मार्केट जैसे ही ऊपर जाता है और MACD अगर ज़ीरो लेवल के ऊपर जाता है तो हम डेफिनेटली ट्रेड प्लेस करेंगे। वेट करेंगे, वेट करेंगे, वेट करेंगे, जल्दबाजी नहीं करनी है। अगर आपका बड़ा ट्रेड भी फेल हो रहा है तो आप उसको भी रिकवर कर सकते हैं।
वेट करेंगे, वेट करेंगे, वेट करेंगे। आप अपने इन्वेस्टमेंट के परसेंटेज को ध्यान रखें कि ten percent, twenty percent, five percent कितना इन्वेस्टमेंट है आपके पर ट्रेड पे। यहाँ पे बहुत ही क्लोज आके ऊपर जा रहा है, इसका मतलब आप देख सकते हैं कि रिजेक्शंस मिल रहे हैं इसको, लगातार मार्केट से रिजेक्शंस मिल रहे हैं। अभी भी कुछ नहीं कहा जा सकता, मार्केट यहाँ से अभी भी नीचे आ सकता है। देखिए गाइस, यहाँ पे one two three, three red candles बन गई हैं और मैंने आपको कई बार बताया कि थ्री रेड कैंडल्स का क्या साइन होता है कि मार्केट वहाँ से डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ सकता है। बट मैं यहाँ वेट करूँगा एक और रेड कैंडल का जो कि बनेगी आपकी ट्वेंटी मूविंग एवरेज के नीचे। अगर वो ट्वेंटी मूविंग एवरेज के नीचे बनती है या येलो लाइन के नीचे बनती है तो मैं यहाँ ट्रेड प्लेस करूँगा। आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं यहाँ ट्रेड प्लेस करने वाला हूँ और मेरा जो ट्रेड होगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ होगा। मैंने यहाँ ट्रेड प्लेस किया डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि यहाँ पे MACD भी ज़ीरो लेवल के नीचे है और आपका जो विलियम परसेंटाइल आर है उसका ग्राफ भी देख सकते हैं आप, वो भी ज़ीरो माइनस फिफ्टी लेवल के नीचे बनना स्टार्ट हो चुका है। ये पोर्शन देखिए, ये पोर्शन देखिए और ये पोर्शन देखिए, ठीक है। आपकी स्ट्रेटजी अगर ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट भी वर्क कर रही है और आप मार्टिंगल यूज़ कर रहे हो तो आपको कोई भी प्रॉफिट लेने से नहीं रोक सकता। तो ये था हमारा फर्स्ट कन्फर्मेशन, ये था हमारा सेकंड कन्फर्मेशन, ये था हमारा थर्ड कन्फर्मेशन। और आप देखिए यहाँ पे हमें बहुत ही जल्दी प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो ये फर्स्ट कन्फर्मेशन है, ये सेकंड कन्फर्मेशन है, ये थर्ड कन्फर्मेशन। हम वेट कर रहे हैं हमारे ट्रेड के रिजल्ट का। जस्ट मैंने यहाँ पे सेकंड स्टेप मार्टिंगल यूज़ किया अपने में, क्योंकि मैं वहाँ पे जा सकता था, मेरे पास अभी भी बहुत ही अच्छा परसेंटेज बचा हुआ था अपने अकाउंट पे, जिससे कि मैं मार्टिंगल फॉलो कर सकूं। और मैं अपनी स्ट्रेटजी पे स्टिक था, मैंने कोई भी इमोशनल ट्रेडिंग नहीं की। मैंने देखा कि मार्केट में कब मुझे सही सिग्नल मिल रहा है तभी मैं ट्रेड प्लेस करूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ हमें होता है प्रॉफिट, दोनों ही ट्रेड से हमें प्रॉफिट हुआ है और हमारा लॉस भी रिकवर हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं twenty five twenty two zero five zero profit, two zero five zero profit, तो हमारा पुराना लॉस रिकवर हो गया, प्रॉफिट में आ गए हम। अब यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं कि अभी भी मार्केट जो है ट्वेंटी मूविंग एवरेज के नीचे ही चल रहा है, बट हम वेट करेंगे। यहाँ थ्री ग्रीन कैंडल्स बन चुकी हैं तो वेट करना है यहाँ पे, अभी हमें ट्रेड प्लेस नहीं करना है। Three green candles are the strongest confirmation of up trend, but हम फिर भी वेट करेंगे यहाँ पे। अब देखिए आपको क्या करना है गाइस, चेक करना है इस पोर्शन को। ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन एक नया, एक नए ट्रेंड की तरफ जा रहा है, ये डाउन ट्रेंड भी हो सकता है गाइस। तो यहाँ पे हमें वेट करना है और यहाँ पे मैं ट्रेड प्लेस करूँगा। अभी भी मार्केट जो है वो कोई सही कंफर्मेशन नहीं दे रहा है क्योंकि MACD zero level के नीचे है, but William percentile R minus fifty level से ऊपर जा चुका है। तो अभी हमें वेट करना है और उसके बाद ही हम ट्रेड प्लेस करेंगे। मैं वापस से प्लेस करूँगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर्स का ट्रेड। मुझे चाहिए यहाँ पे प्रॉफिट और मैं बनाऊँगा यहाँ से प्रॉफिट। तो यहाँ पे देखिए किस तरीके से मुझे ट्रेड प्लेस करना है। मैं वेट कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ एंड येस मैं प्लेस करूँगा यहाँ पे ट्रेड बहुत ही जल्दी। जैसे ही ट्वेंटी मूविंग एवरेज को मार्केट डाउनवर्ड डायरेक्शन में कट करता है या इस रेड कलर की जो आप ट्रेंड लाइन देख रहे हैं इसके ऊपर मार्केट जाता है। ओके, क्योंकि मार्केट ट्रेंड भी चेंज कर सकता है, यहाँ से कुछ भी हो सकता है, तो हमें यहाँ पे वेट करना है, यहाँ जल्दबाजी नहीं करनी, क्योंकि जल्दबाजी करोगे तो इमोशनल होके आप लॉस कर सकते हो। अब यहाँ से देखिए ये होगा हमारे लिए एक सिग्नल और हम यहाँ से प्लेस करेंगे ट्रेड। देखते हैं, वेट करते हैं मार्केट में क्या चल रहा है। ये पोर्शन है जो कि एक रिस्की जोन है जहाँ से मार्केट ऊपर नहीं जा पा रहा है गाइस, तो हम यहाँ पे वेट करते हैं और वेट करते हैं, वेट करते हैं, वेट करते हैं, वेट करते हैं, क्योंकि अभी सारे के सारे सिग्नल्स अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ ही इशारा कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं प्लेस करूँगा ट्रेड अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ, क्योंकि MACD ऊपर आ चुका है ज़ीरो लेवल के, MACD ऊपर आ चुका है ज़ीरो लेवल के। आप देख सकते हैं विलियम परसेंटाइल आर की जो ग्राफ है, बार ग्राफ, वो भी माइनस फिफ्टी लेवल से ऊपर बन चुकी है। और यहाँ पे जो मार्केट है गाइस, इसको ब्रेकआउट दे चुका है इस पर्टिकुलर रीजन को। तो हम यहाँ पे वेट करेंगे, देखते हैं कि क्या देखने को मिलता है। मार्केट यहाँ से चेंज होता है या हमें ये ट्रेड विन होता है, देखेंगे। अभी भी मार्केट उसी पोर्शन पे ही अटका हुआ है, सेम पोर्शन पे ट्रेड चल रहा है। बिल्कुल भी आपको इमोशनल नहीं होना है गाइस ट्रेडिंग में। ये देखिए मार्केट यहाँ से जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसा ही मार्केट यहाँ से अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ मूव करने का ट्राई कर रहा है। बस अब हमें क्या करना है, मार्केट यहाँ से एक कैंडल और ग्रीन बना दे तो हमारे लिए हो जाएगा वो एक सॉलिड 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 प्रॉफिट। तो यहाँ पे आप देखिए मार्केट वापस से ऊपर चला गया, ऑलमोस्ट उसी पोर्शन पे है। और ये था लास्ट मोमेंट फ्लक्चुएशन, तो हमें ड्रॉ हो गया है वो ट्रेड। ओके, अच्छा खासा प्रॉफिटेबल डील जो थी हमारी वो ड्रॉ हो गई। हम यहाँ से एक और ट्रेड अपवर्ड डायरेक्शन में प्लेस कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी मार्केट जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन की तरफ ही जाने की पूरी कोशिश कर रहा है। यहाँ मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर्स का एक और ट्रेड प्लेस किया है जी पी यू एस डी पे। लेट्स वेट, एक ट्रेड मैं और यहाँ पे प्लेस कर सकता हूँ गाइस जी पी यू एस डी पे, बट अब एंट्री पॉइंट निकल गई है। यहाँ पे देखिए जो मार्केट है ट्वेंटी मूविंग एवरेज के ऊपर है, आपका MACD जो है वो भी जीरो लेवल के ऊपर है, और ये जो पोर्शन है मार्केट इसको क्रॉस करके ऊपर जा चुका था, बट एक स्ट्रॉन्गेस्ट रिजेक्शन देखने को मिल रहा है मार्केट में। लेट्स वेट कि वो कितना देर तक वहाँ पे रहता है या मार्केट यहाँ से ट्रेंड चेंज करता है। वेट करेंगे हम इस चीज़ को देखेंगे। और यहाँ जैसा कि आप देख सकते हैं ट्वेंटी मूविंग एवरेज को मार्केट ने डाउनवर्ड डायरेक्शन में कट करने की पूरी कोशिश कर ली है। तो यहाँ पे मैं दो ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ और ये तीन ट्रेड प्लेस किए मैंने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के, क्योंकि मार्केट ने अपने फ्लो को वापस से बरकरार रखा है। वापस से मार्केट जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ मूव करना स्टार्ट कर चुका है। वापस से मार्केट उसी डायरेक्शन में आने की कोशिश कर रहा है जिस डायरेक्शन में वो पहले था। तो यहाँ मैंने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर्स के तीन ट्रेड प्लेस की डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि मार्केट ने कट किया यहाँ पे 20 मूविंग एवरेज को डाउनवर्ड डायरेक्शन में। उसके बाद आप MACD देख सकते हैं कि MACD भी चेंज हो गया सडनली, MACD भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में बनना स्टार्ट हो गया और विलियम परसेंटाइल आर भी नीचे बनना स्टार्ट हो चुका है माइनस फिफ्टी लेवल के, और 20 मूविंग एवरेज के नीचे हमारी कैंडल क्लोज हुई थी। वहीं मैंने ट्रेड प्लेस किया जैसे ही कैंडल क्लोज हुई, क्योंकि ये ज़्यादातर टाइम देखा गया कि मार्केट जब भी 20 मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज हो रहा था तो हम वहाँ से प्रॉफिट ही बना रहे थे और मार्केट एक लॉन्ग टर्म ट्रेंड सस्टेन कर पा रहा था। ये देख सकते हैं आप लॉन्ग टर्म में मार्केट जो ट्रेंड है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन का ही चल रहा है। ये पोर्शन आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं कि मार्केट जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन की तरफ चल रहा है। तो ये हमारे रिजल्ट्स होते हैं यहाँ पे और हमारे को आपके सामने ही प्रॉफिट हुआ है। तो यहाँ पे टोटल जो हमारा अमाउंट बैलेंस हो चुका है वो हो गया फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के आसपास। ओके, तो ये थी गाइस आपको प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ इस स्ट्रेटजी का यूज़ करके ट्रेडिंग करना। आप देख सकते हैं यहाँ मैंने ये सारे ट्रेड्स आपके सामने लिए, ये सारे ट्रेड्स आपके सामने लाइव हुए। कोई भी यहाँ पे जो भी चीज़ें थी, किस तरीके से मार्केट वर्क करता है, किस तरीके से मार्केट ने हमें धोखा दिया, ब्रेकआउट गलत डायरेक्शन में हुआ, किस तरीके से मार्केट में फ्लक्चुएशन हुई, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में इंक्लूड थी। और आपने देखा होगा कि किस तरीके से हमने मार्केट में मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए प्रॉपर अपने अमाउंट के हिसाब से ट्रेड प्लेस किए और प्रॉफिट बनाया। सो आई होप आप लोगों ने इससे काफ़ी कुछ सीखा होगा गाइस। तो शेयर करो अपने अपने feedbacks on the comment section, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना गाइस, और कुछ सीखने को मिला है या नेक्स्ट टॉपिक कुछ आप पूछना चाहते हो तो भी आप कमेंट सेक्शन में मुझे मैसेज कर सकते हो, टेलीग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हो आपके किसी भी डाउट के लिए। मिलते हैं in the next video, till then take care guys and good bye.